अगर मैं आप लोगों को इस image को दिखाऊं और आप लोगों से ये पुछूं कि ये किस चीज का image है तो आप सभी लोगों में से अधिकतर लोगों का एक ही आंसर होगा कि ये तो बतक का image है लेकिन अगर मैं आप लोगों से ये कहूं कि ये बतक का image नहीं है तो और इस image को ध् वीडियो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग होने वाली है तो वीडियो को अंत तक जनुर देखना और अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूटुब चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो सब्स्राइब करके उस बगल वाले बैल आइकन को और नोटिफिकेशन करके अन कर लेना नमबर फाइव इस इमेज को ध्यान से देखो और आप लोगों को मुझे ये बताना है कि ये जो दो संत्रे है उनमें से रियल कौन सा है और फैक कौन सा है तो इसके लिए आप लोगों के पास जट सेकेंड का टाइम है और आप लोगों का टाइम होता है अब स् इस टॉप अब आप लोग खुद अपनी आखों से देख सकते हो कि एक्चुल में ये वाला जो संत्रा है वो फेक है और ये वाला रियल है नंबर फोर इस इमेज को ध्यान से देखो इस इमेज में आप लोगों को क्या दिख रहा है सिंपल सा एक 60 साल की बुड़िया अब इस इमेज को उल्टा करके देखो अब आप लोगों को क्या दिख रहा है सिंपल सा एक ब्यूटिफूल गर्ल है न ये कमाल का इल्यूजन नमबर थ्री और ये जो इल्यूजन है वो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग होने वाला है इसलिए इस इल्यूजन का आंसर मैं आप लोगों से जानना चाहूंगा कि ये जो आप लोगों को इमेज दिख रहा है उसमें आप लोगों को ऐसा क्या दिख रहा है जो इस image को illusion बनाता है तो इसके लिए आप लोगों के पास 10 सेकेंड का time है और आप लोगों का time होता है अब start Stop तो क्या आप लोगों को पता चला कि इस image में ऐसा क्या है जो इस image को illusion बनाती है तो आप लोगों को पता चला होगा तो आप लोगों ने comment तो कर ही दिया होगा तो चलो अब मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि इस image में ऐसा क्या है जो इस image को illusion बनाती है तो सुनो सबसे पहले ये जो आप लोगों को बुढ़ा आदमी दिख रहा होगा उसका जो आँख है वो actual में आँख नहीं बलकि वो घर है और ये जो आप लोगों को आँख जैसे दिख रहा है वो उस घर की खिड़की है और ये जो आप लोगों को इस बुढ़े आदमी का मुच दिख रहा है वो मुच नहीं बल्कि वहाँ पर एक्चुल में एक लड़का बैठा हुआ है और आप लोगों को उसके साइड में यहां भेड तो दिखी ही रहा होगा और यह जो इस आदमी का नाक दिख रहा है वो नाक नहीं बल्कि एक कटा हुआ पेड़ है तो यही सारी बाते इस image को illusion बराती है नमबर टू और यह जो illusion है वो पूरे वीडियो की सबसे best illusion होने वाली है तो देखते हैं हमारे वीडियो को कितने intelligent person देखते हैं और कितने लोग इसका सही सही answer दे पाते हैं तो आप लोग इस image को द्यान से देखिए और आप लोगों को इस image में क्या दिख रहा है यह आप लोगों को मुझे नीचे comment करके बताना है और वो भी 10 second के अंदर तो आप लोगों का जो time है वो होता है अब start इस टॉप आप सभी लोगों में से अधिकतर लोगों को यह simple सा एक लड़की ही दिखाई दे रही होगी जो इसका आख है और यह इसका नाख है और यह इसका mouth है लेकिन क्या आप लोगों को यह पता है कि actual में यह बिल्कुल भी लड़की नहीं है बलकी actual में यह चिडिया है यह भी चिडिया है और यह भी चिडिया है और यह इन तीनों चिडिया का घोसला है जहां से उनके बच्चे इनके आने का इंतजार कर रहे हैं और आप लोग यहां देख सकते हो इन चिडिया के जो बच्चे हैं वो आप लोगों को यहां पर देखने को मिल जाएंगे वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को यह बता दूँ कि इस वीडियो का जो फर्स वाट मैंने बनाया था उसमें मैंने एक question पूछा था और उस समय मैंने इस image को दिखाया था और question यह था कि इस image में ऐसा क्या है जो इस image को illusion बनाती है तो मैंने उस वीडियो में यह कहा था कि जो भी इसका सही answer देगा उसका मैं आने वाली वीडियो में उनका नाम लूँगा इसका जो सही answer देने वाले है उनका नाम है 786 Baba Gamering और जो second number पर है उनका नाम है Beauty Girls यही वे दो लोग थे जिन्होंने इसका सही answer दिया था और इन्होंने जो answer दिया था वो यह की number one में जो minimum है वो नीचे में होना चाहिए और जो maximum है वो उपर में होना चाहिए तो actual में यही बिल्कुल right answer है आप लोग यहाँ देख सकते हो जो minimum है वो उपर में लिखा है और जो maximum है वो नीचे में लिखा है जबकि इन दोनों का जो कि ये किस चीज का इमेज है तो आप सभी लोगों में से अधिकतर लोगों का एक ही आंसर होगा कि ये तो बतक का इमेज है तो आप लोगों के पास 10 सेकेंड का टाइम है और आप लोगों को मुझे ये बताना है कि ये एक्चुल में किस चीज का इमेज है तो इसके लिए आप आप लोगों का जो टाइम है वो होता है अब स्टार्ट आप लोगों में से अधिकतर लोगों का एक ही आंसर होगा कि ये तो बतक का image है लेकिन कि आप लोगों को ये पता है कि अगर आप लोग इसे सीधा करके देखते हो तो ये आप लोगों को बतक जैसे तो दिखता ही है लेकिन अगर आप लोग इस image को उल्टा करके देखते हो रुको रुको मैं ही इसे उल्टा करता हूँ अब देखो अब आप लोगों को किस चीज की तरह दिख रहा है यह सिंपल से खर्गोश की तरह दिख रहा है तो यह जो इमेज है वह बतक और खर्गोश दोनों को दरसाती है